मार्केट में जो आपको करेक्शन देखने को मिला था उसको तो लेकर आपको परेशान होना नहीं चाहिए था, क्योंकि ये सब चीज़ें तो मैंने आपको पहले ही बता दी थी। दो तीन दिन पहले मैंने आपको ये बोला था कि आपको जितना भी प्रॉफिट मिल रहा है जितने भी कॉइन में उनको बुक कर लीजिए, क्योंकि यूएसडीटी की डोमिनेंस में मेरे को कुछ गड़बड़ लग रही थी। वो गड़बड़ ये थी कि यूएसडीटी डोमिनेंस यहाँ पे एक सपोर्ट पे आ गई थी, वहाँ से बाउंस बैक होने लग रहा था। तो यहाँ जब वो यूएसडीटी की डोमिनेंस बढ़ेगी तो मार्केट में करेक्शन आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो उसी वजह से मैंने आपको ये बोल दिया था और आपने प्रॉफिट बुक भी कर लिया होगा। और अभी आप यहाँ पे जितने भी कॉइन्स हैं उनमें अच्छी अच्छी एंट्री मिल रही है, वहाँ पे अपने प्रॉफिट को लगा सकते हैं या इवन वही कॉइन थे उनमें भी लगा सकते हैं। और अभी रिसेंट में अपन ने उमा के बारे में बात करी थी, उसमें थोड़ा लॉस लग गया है क्योंकि मार्केट में करेक्शन आ गया जैसे ब्रेकआउट होने से पहले ही। तो कोई नहीं, उसको होल्ड करके रखिए, पेशेंस रखिए, वो भी जाएगा। और आज की इस वीडियो में अपन तीन पॉइंट पे बात करेंगे, तो Bitcoin को लेकर, एक अल्ट कॉइन को लेकर और एक यहाँ पे यूएसडीटी डोमिनेंस को लेकर। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जानना चाहिए। ये जान लेंगे ना तो आपके ये जो सेंटीमेंट हो रहे हैं या फिर आप परेशान हो रहे हैं वो सब चीज़ें नहीं होंगी, उल्टा आपको एक क्लियर विजन मिलेगा मार्केट को लेकर। तो सारी चीज़ों पे डिटेल में बात करेंगे, इसलिए प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक तो जरूर देखना। और इस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसको जरूर से ज्वाइन कीजिए, क्योंकि मार्केट को लेकर कुछ भी अपडेट देना होगा तो मैं वहाँ पे दे दूंगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Bitcoin की बात करते हैं। तो Bitcoin में करेक्शन देखने को मिला है, बयालीस हज़ार आठ सौ डॉलर के अराउंड प्राइसेस आ गई थी, वहाँ से बाउंस बैक देखने को मिल रहा है। अभी तिरालीस हज़ार तीन सौ डॉलर के अराउंड यहाँ पे प्राइसेस देखने को मिल रही है। लेकिन हो सकता है ये फेक रिकवरी हो, और या फिर ये भी हो सकता है कि बयालीस हज़ार आठ सौ डॉलर के अराउंड प्राइस आने के बाद ही यहीं से अच्छा जंप आ जाए। देखो दो यहाँ पे मेन सिनेरियो देखने को मिलेंगे आपको, या तो यहाँ पे बाउंस बैक देखने को मिल रहा है वही बाउंस बैक हो जाए और यहीं से अपन 48 के अराउंड जाए, ठीक है, Bitcoin में, और नहीं तो ये वापस से फिर रिट्रेस होगा और बयालीस हज़ार पाँच सौ डॉलर पे अच्छा सपोर्ट है, वहाँ से आपको क्विक बाउंस बैक देखने को मिलेगा और फिर अपन अड़तालीस हज़ार डॉलर के अराउंड जाएंगे, ठीक है। और अगर ये नहीं होता है तो फिर चालीस हज़ार डॉलर के अराउंड अच्छा सपोर्ट है, वहाँ पे Bitcoin की प्राइसेस आने के बाद अच्छा बाउंस बैक देखने को मिलेगा और अपन अड़तालीस हज़ार डॉलर या पचास हज़ार डॉलर के अराउंड जाएंगे। तो ये तो Bitcoin को लेकर बात हो गई। अच्छा यहाँ पे बुलिश मोमेंटम है Bitcoin को लेकर, तो यहाँ पे पैनिक होने की जो ज़रूरत नहीं है आपको। और अब बात कर लेते हैं अल्ट कॉइन को लेकर, क्योंकि मेजोरिटी लोगों के यहाँ पे ना फंड अल्ट कॉइन में है। तो ऐसा क्या होने वाला है अल्ट कॉइन में, उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पे एक तो होता है टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप, जिसमें सारे जो भी यहाँ पे क्रिप्टो मार्केट में जितने भी कॉइन्स होते हैं वो इंक्लूड होते हैं कि समय कितना पैसा लगा हुआ है। एक होता है टोटल टू, उसमें Bitcoin इंक्लूड नहीं होता है, सारे अल्ट कॉइन इंक्लूड होते हैं, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे अल्ट कॉइन को लेकर ही यहाँ पे देखा जाता है कि क्या होने वाला है। तो ये टोटल टू में मैंने ये देखा है कि वहाँ पे ट्वेल्व आवर के चार्ट में एडम ईव पैटर्न देखने को मिल रहा है, जो कि बुलिश पैटर्न होता है, उसके अकॉर्डिंग टोटल टू इंक्रीज होने वाली है। और यहाँ पे जो अल्ट कॉइन है, सारे अल्ट कॉइन जो, जो भी अच्छे अच्छे होंगे उनमें आपको ब्रेकआउट्स देखने को मिलेंगे और एक दो दिन बाद से आपको यहाँ पे मार्केट में आपको ग्रीन ग्रीन देखने को मिल जाएंगे। कोई कॉइन बीस परसेंट भागेगा, कोई तीस परसेंट भागेगा, इस तरीके से पंप होते देखने को मिलेंगे, ये आप ध्यान में रखना। और अब बात कर लेते हैं यहाँ पे यूएसडीटी डोमिनेंस को लेके। यूएसडीटी डोमिनेंस को लेकर मैंने आपको बहुत पहले बोला था, जब मार्केट में पंपिंग वम्पिंग नहीं हो रही थी तो मैंने आपको बोल दिया था कि यूएसडीटी डोमिनेंस यहाँ पे डाउन होने वाली है और वो डाउन होके यहाँ पे पॉइंट सेवन एट परसेंट के अराउंड आ गई थी और फिर वहाँ से उसमें वो एक वहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट था, वहाँ से उसमें क्विक जंप आया। तो जब उसमें जंप आएगा तो यहाँ पे जो मार्केट में है ना, यहाँ करेक्शन देखने को मिलता है। और अब यहाँ पे ना एक ऊपर अच्छा रेजिस्टेंस है यूएसडी डोमिनेंस को, वहाँ पे जाके रिजेक्ट होगी और वापस से नीचे की ओर आएगी। तो ऐसे सिनेरियो में क्या होगा, हो सकता है Bitcoin चालीस हज़ार डॉलर पे चला जाए या फिर बयालीस हज़ार डॉलर के अराउंड जाके वहाँ से क्विक जंप देखने को मिले और यूएसडी डोमिनेंस भी वापस से सपोर्ट की ओर आ जाए, तो फिर वापस वही आपको अच्छा बूम देखने को मिलेगा मार्केट में। तो ये मैंने तीनों पॉइंट पे बात कर ली है, तो इनके अकॉर्डिंग मार्केट में आपको ये जो भी चीज़ें हो रही है उनको लेकर परेशान नहीं होना चाहिए, पेशेंस रखना चाहिए और काम डाउन रहिए। यहाँ पे अच्छे अच्छे कॉइन है उनमें एंट्री ले सकते हैं, डीसीए कर सकते हैं और Bitcoin की आप टेंशन मत लीजिए। शॉर्ट टर्म में देखो तो बात करें तो पचास हज़ार डॉलर जाने के तो चांसेज हैं, बट यहाँ पे एक चीज़ है कि अगर Bitcoin की प्राइसेस चालीस हज़ार डॉलर या अड़तीस हज़ार डॉलर के नीचे चली गई तो फिर यहाँ पे गलत हो, हो जाएगा, वो नहीं होना चाहिए। भले वो ऐसे क्विक जाके भी आ जाएगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन होल्ड नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे सारी चीज़ों पे जो भी मेन मेन इंपॉर्टेंट है मैंने आपको बता दिया है। यूएसडी डोमिनेंस के बारे में बात कर लिया अपन, अल्ट कॉइन पे बात कर लिया है, Bitcoin की बात कर लिया है, तो सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। अगर इस वीडियो में आपको जरा सा भी नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे भी आपको इसी तरीके से अच्छी अच्छी वीडियो मिलते रहेंगे।